और वो मुझे फोन करता है, बोलता है कि बोलिए, तो उसके बीबी का मैं रिकॉर्डिंग डालूं।
तो नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। तो मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में काफ़ी विशेष विशेष जानकारियां आप लोग को देने वाले हैं। इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि जिस Magahiya jawan का अभी Khesari lal Yadav के साथ कंट्रोवर्सी चल रहा है, उस Magahiya jawan का कुछ ऐसे ऐसे राज खोलने वाले हैं, कुछ ऐसे ऐसे सबूत आप लोग को दिखाने वाले हैं जिसको देखकर आप लोग भी दंग रह जाइएगा। यहाँ तक कि आप लोग को बता दें कि सच तक वाले manish kashyap जी भी इस वीडियो की पुष्टि किए हैं, उनके माध्यम से भी हमें कुछ जानकारी मिली है। तो आप लोग से आग्रह है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बताई गई जानकारी सबूत के साथ है और पूरा पक्का सबूत है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा मेरे दोस्त। चैनल पर नया है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे इस चैनल पे भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हर खबर, हर जानकारी आपके लिए आपका दोस्त लाता रहता है। तो चलिए चलते हैं आज की विशेष जानकारी की ओर। तो आप लोग को बता दें कि जिस Magahiya jawan का अभी Khesari lal Yadav के साथ कंट्रोवर्सी चल रहा है, उस Magahiya jawan का कुछ ऐसे ऐसे राज है, अगर वो दुनिया के सामने आते हैं तो सारी दुनिया वाले जो उनके सपोर्ट भी कर रहे हैं, जो उनके सपोर्ट में बात लंबी लंबी हाँक रहे हैं, वो भी उन पर थू थू करने लगेंगे। क्योंकि ये Magahiya jawan तो सिर्फ बेटी बहन की इज्जतों के बारे में बोलते हैं, अपना पिछले दिनों के बारे में नहीं सोचते हैं। आप लोग को बता दें कि इस Magahiya jawan का राज manish kashyap भैया जी खोले हैं, जिनका चैनल सच तक है। मुझे लगता है कि यूपी, बिहार, झारखंड के सभी लोग manish kashyap को तो जरूर जानते होंगे, जिनके चैनल पे तीन मिलियन सब्सक्राइबर हैं और इतने अच्छे तरह से वो सभी इंजीनियरों का, सरकारों का, किसी भी मुद्दे को इतने अच्छे तरह से प्रस्तुत करते हैं अपने चैनल पर कि बहुत सारे लोग तो उनको देखते ही उनका फैन हो जाते हैं। वही manish kashyap जो sach tak news चलाते हैं, वही manish kashyap जी Magahiya jawan के बारे में कुछ ऐसे बात बोले हैं, कुछ ऐसा सच्चाई बताए हैं जिनको सुनकर आप भी दंग रह जाइएगा। तो क्या है वो सच्चाई, आप लोग को चलिए वीडियो के माध्यम से हम दिखाते हैं।
और कहते हैं अपने आप को कौन ना जवान। डायरेक्ट मुझे फोन आया कि उसके बीबी का दूधू को बॉयफ्रेंड है और वो मुझे फोन करता है, बोलता है कि बोलिए, तो उसके बीबी का मैं रिकॉर्डिंग डालूं। मैं बोलता हूं कि नहीं, मैं उसमें साथ नहीं दूंगा। तो सच्चाई यार बताओ ना।
इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि manish kashyap भैया जी कहते नजर आ रहे हैं कि Magahiya jawan की जो पत्नी है उनकी दो दो बॉयफ्रेंड है। उन्हीं में से एक बॉयफ्रेंड ने Magahiya jawan की पत्नी का कॉल रिकॉर्डिंग तक manish kashyap जी को भेजा था। आप लोग को बता दें कि manish kashyap इस मुद्दे में कैसे हिल गए। ये लोग जो अपने आप को Magahiya jawan कहते हैं, ये Magahiya jawan नहीं, ये मगहिया शैतान है। क्योंकि आप लोग को बता दें कि सभी ट्रेंडिंग टॉपिक पर इन लोग का वीडियो बनाना काम है और उस वीडियो से रेवेन्यू कमाना इन लोग का काम है। कुछ दिन पहले आयांश का मुद्दा आया था और आयांश के मुद्दे को लेकर इन्होंने Manish Kasyap के साथ भी काफी जबड़ वाला कंट्रोवर्सी किया था और Manish Kasyap को भी कोठा पुत्र पता नहीं क्या क्या बोला था इन लोग, और बहुत ही घटिया तरह से Manish Kasyap के ऊपर वीडियो बनाया था, लाइव आया था। उनका काम है जो भी अभी ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा हो भोजपुरी इंडस्ट्री में उसको उठाना है और उसको गलियाना है, और कुछ भी ना मिले तो Khesari lal Yadav का कोई गाना उठा लेना है, उस पर भी बकवास कर देना है, और कोई ना बोले तो लाइव आकर किसी को गाली दे देना है। किसी भी कलाकार के माँ बहन के बारे में गाली दे देंगे तो, तो वो कलाकार गुस्सा होगा और इनके बारे में कुछ बोलेगा। बस यही इन लोग का पेशा है। आप लोग को बता दें कि हाल फिलहाल में अभी देख सकते हैं कि खुशबू उत्तम के साथ भी इन लोग का बहुत ही बड़ा वाला विवाद हो गया है और खुशबू उत्तम के साथ भी इन लोग वही काम कर रहा है जो अन्य कलाकारों के साथ करते थे। ये नहीं देख रहा है कि खुशबू उत्तम एक लड़की है और लड़की का जो सम्मान का इन लोग बात करता है वो सम्मान पता नहीं अभी इन लोग का कहाँ घुस गया है। अभी खुशबू उत्तम का जितना भी पहले वाला गाना हो उसको उठा उठाकर काफी बुरे तरह से उसको प्रस्तुत कर रहे हैं और उसके बारे में काफी भद्दे भद्दे कमेंट करते नजर आ रहे हैं। और खुशबू उत्तम से विवाद का कारण बस ये है कि इंटरनेशनल टीवी पर खुशबू उत्तम के साथ इन लोग का आमना सामना हुआ था और खुशबू उत्तम ने इनको झाड़ के इनकी वाट लगा दी थी। अब आप लोग को बता दें कि खुशबू उत्तम जी को ये नेशनल टीवी पर बहन भी बोले थे और खुद खुशबू उत्तम इन लोग को भैया भी बोली थी, लेकिन ये गधे को भाई बहन का रिश्ता कहाँ समझ में आता है। इनको तो बस पैसा कमाना है, चाहे वो पैसे किसी भी प्रकार से आए। कुछ दिन तो ऐसा होगा कि पैसे के लिए इन लोग किसी भी हद से गुजर सकते हैं। चलिए अब आते हैं अपने मुद्दे पर। एक राज तो आप लोग देख लिए कि इनके बारे में Manish Kasyap जी खोले हैं कि इनके पत्नी के दो दो बॉयफ्रेंड हैं। ऐसे कई सारे इनका राज है जिनमें से और कुछ राज आप लोग को बताते हैं। अब आप लोग को बता दें कि ये Magahiya jawan जो बेटी बहन के इज्जत के बारे में इतना लंबी लंबी हाँकते हैं, एक्चुअल में ये कुछ ऐसा काम किए हैं जिससे इन पर पूरा गांव इनका थूकता है। आप लोग को बता दें कि कुछ दिन पहले के बात है कि Magahiya jawan ने किसी लड़की को लेकर भागा था और उस लड़की से बाद में शादी करने से भी मना कर दिया था। इस Magahiya jawan पर रेप का केस भी है एक्चुअल में। ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये बात सबूत के लिए अखिलेश कश्यप जो भोजपुरी इंडस्ट्री के काफ़ी अच्छे राइटर हैं, जिन्होंने इनके गांव में जाने के बाद इनके कई राज्यों के बारे में जाना है और सोशल मीडिया के सामने धीरे धीरे वो ला रहे हैं। तो देखिए क्या बोले हैं अखिलेश कश्यप जी।
जांच बैठा दो ना।
तुम्हारा बीबी से लेके और तुम्हारे बारे तक, तुम्हारे परिवार तक सबका बायोडाटा आ चुका है।
ये जांच हो जाए सीबीआई।
जा, हाँ जांच करवाइए, हम प्रशासन से मांग करते हैं। ये कुछ दिन पहले एक लड़की को लेकर भागा था, इस पे अपहरण केस है, ये गौतमवा पे। हैं?
आ समरवा के तो शादी नहीं है, दो भाई है, दोनों एमआर का काम करता है।
पैसा कम मिलत रहा बउआ तोनी के।
तो इस वीडियो में आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कि अखिलेश कश्यप जी का कहना है कि Magahiya jawan पर रेप का केस है और जिस आदमी पर रेप का केस हो वो बहन बेटी की इज्जत के बारे में बोले, ये उनके मुंह से शोभा नहीं देता है।
तो इनको किसी के बारे में कुछ बोलने से पहले अपने गरिबान में झांक के देखना चाहिए कि मैं क्या हूं और किसके बारे में क्या बोल रहा हूं। लेकिन ये तो इनको नहीं है, इनको तो बस गांधी छाप चाहिए और गांधी छाप से इनको बस मतलब है, चाहे वो जैसे भी आए। तो पैसे कमाने के लिए कोई इंसान इतना नीचे हद तक गिर सकता है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आप लोग को जरूर पसंद आया होगा। अगर जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नए वीडियो, फिर एक नई जानकारी, फिर एक धमाकेदार जानकारी के साथ। तब तक आप ऐसे ही अपना सपोर्ट और प्यार दुलार बनाए रखें अपने दोस्त के चैनल Bhojpuriya Jahan के साथ।